पेड़ पोदे हमारे जीवन के लिए कितना जरूरी है ये तो समय जानते हैं समय समय पर लोग व्रक्षा रोपन भी करते हैं और व्रक्षों को सहीजने का संकल्प भी लेते हैं ये संकल्प जरूरी भी है तोकि पेड़ों की सरक्षा करना हमारा करता विबनता है पेड़ों की सुरक्षा से जुड़ी एक बात आज आपको बताते हैं हमारे देश में एक ऐसा वियाईपी पेड़ है जिसके सुरक्षा में दिन रात पलिस के तीन जवान तैनात रहते हैं और तो अगर ये पेड़ बिमार पड़ जाए तो वनस्पती वैग्यानिक इसका इलाज करने के लिए पहुच जाते हैं ये सुनकर आपको थोड़ा अश्यर जरूर होगा लेकिन भारत में ये एक मात्र वियाईपी पेड़ है जिसकी सुरक्षा बड़ी ही मुस्ताइदी से की जाती है 21 सितंबर 2012 को श्री लंका के राश्पती और जापान के प्रिधान मंत्री ने ये पौधा रोपा था और इसे आज बोधी व्रिक्ष के नाम से पहचाना जाता है आपको बता दें कि 300 ईसापूर्व पवत्र बोधी पेड़ जिसके नीचे बैटकर गौतम बुध को सत्ति की प्राप्ती हुई थी इसी की एक शाखा को भारत से श्री लंका ले जाया गया था और इस पेड़ की शाखा को सांची युनिवसिटी की आधा शिला आयोजन के दरान श्री लंका के राश्पती रहते हुई महिंद्रा राजपक्षे ने रोपा था भारत और श्री लंका के बीच विश्व धरोह सांची से 5 किलोमीटर दूर सलामतपुर के पास सांची युनिवसिटी के लिए आरक्षत जमीन जिसे भारत और श्री लंका के बीच सेतु के रूप में भी कहा जाता है वहाँ इसे लगाया गया था और आट सालों से इसकी देखरे को सुरक्षा के जम्मदारी राहसें जिला प्रश्यासन के पास है मौसम में हुए परिवर्तन की वज़ा से इसमें हीड़े लगने लगे थे तब वनिस्पति वैग्यानिकों को इस पेड़ का इलाज करने के लिए बुलाया गया था सिर्फ इतना ही नहीं जब इस पेड़ बिमार हो जाता है तब ही इसका इलाज किया जाता हो बलकि आम दिनों में भी इस पेड़ की देखरे के लिए हर महीने करीब डेड़ से दो लाक रुपए खर्च किया जाता है वहीं कर्मी के मौसम में इस पेड को टैंकर से पानी भी दिया जाता है इस पेड की सरक्षा तो पलिस जबान और प्रिशासन कर ही रहा है लेकिन हमारे आसपास ऐसे हजारों पेड मौझूद है और हमें उनकी सरक्षा की जिम्मदारी लीने चाहिए आप देख रहे हैं घमासान.com और भी न्यूज अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें